सभी को नमस्कार। अभी हम UPSC prelims 2022 को ध्यान में रखते हुए MCQ सीरीज चला रहे हैं, उसमें उस कड़ी में ये आज चौथा वीडियो है। यदि आप इस वीडियो को देख रहे हो, आपने पहले की वीडियो तीन वीडियो नहीं देखे तो एक बार ज़रूर देखना। और इन वीडियो में हम कोशिश करते हैं कि upsc के prelims के क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट लें, क्या हमारे पास एक तरीका होना चाहिए। विशेषकर जो मेरा अनुभव है वो आपको मैं बताता हूँ। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों की तरफ से मिला है, इसलिए मैं ये सीरीज़ कंटिन्यू कर पा रहा हूँ। और आपसे आशा है कि इस वीडियो को भी आप वैसा ही प्यार दोगे और वीडियो को लाइक शेयर कर, करोगे, साथ में कमेंट करके बताओगे कि आज आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। दस क्वेश्चन हम लेने वाले हैं, कमेंट करके जरूर बताना कि आज आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं। तो ये जो पेपर है 2019 का पेपर हम लेने वाले हैं, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए कि हम upsc के पुराने पेपर ही लेके चलेंगे, तो उस कड़ी में ये 2019 का पेपर है। तो सेम तरीका है, आप क्वेश्चन सबसे पहले देख लो आराम से, English हिंदी दोनों मीडियम में यहाँ पे दे रखा है, और क्वेश्चन अटेम्प्ट लो और अपना आंसर भी देखना साथ में। तो मैं क्वेश्चन देखता हूँ कि स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है। स्वदेशी मूवमेंट के बारे स्टेटमेंट पूछे गए हैं कि इनमें से कौन से सही स्टेटमेंट है। ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि इसमें सही पूछा गया है या इनकरेक्ट पूछा गया है, इसको ज़रूर आप गोला कर लेना, अदरवाइज गलत कर लेते हो कई बार, ठीक है। तो स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि सबसे पहले इसमें दिया गया है पहला स्टेटमेंट कि इसने सभी सॉरी इसने देसी शिल्पकारों के कौशल उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान दिया। तो आपको थोड़ा बहुत भी नॉलेज है, जैसे स्वदेशी आंदोलन 1906 के आसपास हुआ है, बंगाल विभाजन के आसपास आपने सुनी सुना होगा ये घटना। तो स्वदेशी आंदोलन है, स्वदेशी के आंदोलन में क्या हो सकता है, सभी चीज़ें स्वदेशी होगी जिनका हम क्या करेंगे, उनका विकास करेंगे, उनको उत्थान के लिए प्रयास करेंगे। तो कहीं ना कहीं कौशल विकास ये इससे मैच कर रहा है, ठीक है। आगे स्वदेशी आंदोलन के एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना, ठीक है, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना की बात कर रहा है कि ये इस समय स्वदेशी मूवमेंट के साथ ही हुई। तो जब बात चल रही है स्वदेशी चीज़ों की तो शिक्षा भी उसमें शामिल है। तो कहीं ना कहीं आपका कॉमन सेंस क्या कहेगा कि यार लग तो रहा है कि हाँ इस समय राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई होगी। एक चीज़ और है, क्या upsc आपका कॉमन सेंस चेक नहीं कर रहा है यहाँ पे कि upsc ये थोड़ी चाहता है आपसे कि बहुत ज़्यादा फैक्ट रट्टा मार के आप इन इनका आंसर आप अटेम्प्ट लो। तो यही कॉमन सेंस चलता है, उसके हिसाब से ये दोनों स्टेटमेंट सही आंसर है इसका, ठीक है, सी इसका सही होगा। तो क्वेश्चन थोड़ा सा लेने का अभ्यास करना, अटेम्प्ट लेने का प्रयास करना, देखना आप एक समय के बाद में आपकी क्षमता बढ़ जाएगी क्वेश्चन को अटेम्प्ट लेने की। और बहुत सारे दोस्तों के साथ ये मन में झिझक होता है, डर होता है कि यार वो क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं ले पाते हैं। तो मेरा ये काम है कि मैं आपको इसमें और ज़्यादा मतलब साहस प्रदान करूँ और कॉन्फिडेंस आएगा जब बार बार आप क्वेश्चन को सही करोगे। एक बार आंसर की देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखना आप पाँच में, सी आंसर इसका बिल्कुल सही है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको UPSC फ्री क्लासेस के बारे में बताना चाहूँगा। Prepladder ऐप आपके लिए लाया है सात दिनों के लिए बिल्कुल फ्री में अपने सभी कोर्सेज को। आप यदि न्यू यूजर हो, यहाँ पे इनरोल करते हो तो आपको सात दिनों के लिए इनके जितने भी पेड कोर्स हैं बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। आपको मेरा कोड इस्तेमाल करना है धर्म, आप यहाँ पे क्लासेस एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा भी Prepladder ऐप पर बहुत सारी फ्री इनिशिएटिव है, जैसे NCERT summary, question bank, mock test. एक बार जरूर ट्राई कीजिए। ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। ये मैं upsc की जो ऑफिशियल आंसर के उसी से बता रहा हूँ आपको, ठीक है। ये आप देखना आसान है, मतलब आप इसको यहाँ पे देखना, अटेम्प्ट लो इसको आराम से, वीडियो को पॉज कर लो और अटेम्प्ट लो। तो ये कह रहा है कि गुप्त काल के दौरान, गुप्त काल के दौरान भारत में बलात् श्रम यानी विष्टि की बात कर रहा है। यहाँ पे देखना फोर्स्ड लेबर की बात कर रहा है, विष्टि की बात कर रहा है गुप्त काल के दौरान। तो ये कह रहा है इसका मतलब क्या है के संदर्भ में निम्न से कौन सा कथन सही है, कौन सा स्टेटमेंट इसमें राइट है, इसको ध्यान से पढ़ना कि इसमें विष्टि और बलात् श्रम से संबंधित कौन सा कथन इसमें सही है। एलिमिनेट से आगे बढ़ना है, ऐसे जल्दबाजी मत दिखाना। तो पहला क्या है, इसे राज्य के लिए एक आय का स्रोत माना जाता था, जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। ठीक है, हो सकता है एक बार आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है कि यह गुप्त साम्राज्य के मध्य प्रदेश और काठियावाड़ क्षेत्रों में पूर्णतः अविद्यमान था। It was totally absent in the Madhya Pradesh and Kathiawar region of the Gupta empire. तो एक चीज़ आप देखो कि ये कह रहा है टोटली एब्सेंट है। पहली बात तो एक बात आप ये सोचो, क्या upsc आपसे इतनी डिमांड करता है कि आपको गुप्त साम्राज्य की हर चीज़ के बारे में पता हो कि ये वहाँ पे था या नहीं था। एक तो upsc कभी डिमांड नहीं करता। upsc आपका केवल कॉमन सेंस और आपका थोड़ी सी बुद्धि चेक करना चाह रहा है। एक चीज़ इसमें और है, टोटली एब्सेंट। तो ये तो बात है कि कोई चीज़ टोटली एब्सेंट कैसे हो सकती है, कहीं ना कहीं कुछ तो उसका अंश बाकी रहता है। ठीक है, तो इसको हम एलिमिनेट कर सकते हैं। और वो भी एक हम, हमारा कॉमन सेंस भी कहता है यार कि ये नहीं होना चाहिए मतलब। और इसमें एक क्या है, एक्सट्रीम सिचुएशन भी है इसमें, दो चीज़ें एक साथ मिल रही तो इसको काट दूँ। आगे कह रहा है कि बलात् श्रमिक साप्ताहिक मजदूरी का हकदार था। तो एक चीज़ हम देखें कि बलात् श्रम की जहाँ पे बात की जा रही है तो वहाँ बलात् श्रम में श्रम की बात जब कर रहे हैं तो उसमें ऐसा कुछ होगा नहीं कि इसमें मजदूरी क्या है, बलात् श्रम साप्ताहिक मजदूरी का हकदार होता था। तो ये बलात् श्रम की बात करें तो उसमें मजदूरी कहाँ से आई है ना, इसको आप काट दो। देखो ये तरीका ना सबका अलग अलग होता है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे नेगेटिव कमेंट भी करते हैं कि सर आप जो बता रहे हो ये मतलब गलत है, ये हमारे लिए काम की नहीं है। तो मैं कहाँ इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैं कोई आपको गलत सजेशन नहीं दे रहा हूँ। मैं क्वेश्चन कैसे अटैम्प्ट रहता हूँ केवल मेरा अपना तरीका बता रहा हूँ, सबका अपना अपना तरीका होता है। तो शायद मेरे तरीके से यदि आपको हेल्प मिले तो अच्छी बात है ना वो। और ये आप डिसाइड करोगे, मतलब जो, जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो डिसाइड करेगा कि आपके लिए सही है कि नहीं, ठीक है। गलत लगेगा तो मैं खुद ये सीरीज़ बंद कर दूंगा। एक्चुअल में क्या है, जैसे प्री पास में आ रही है तो मैं खुद भी अपने डेली दस पंद्रह क्वेश्चन upsc के पुराने पेपर देखता हूँ, अटेम्प्ट लेता हूँ, कुछ उनसे सीखने की कोशिश करता हूँ और वो, वो अनुभव आपके साथ शेयर करता हूँ। बस मेरा ये तरीका है। और यहाँ पे मैं इस बात पर बिलीव मत करना कि मैं आपको कोई ट्रिक्स या कोई चीट कोड बता रहा हूँ जिससे upsc के एग्जाम आप जाओ बिना पढ़े जा निकालो, ये नहीं हो सकता। इसमें वही तरीका काम करेगा जब आपने पढ़ाई की है, पढ़ाई के बाद में आपके क्वेश्चन गलत ना हो, वो तरीका मैं सिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ना कि मजदूर के ज्येष्ठ पुत्र को, तो ऐसा आप जानते हो ऐसा कुछ होता नहीं है, तो एक चीज़ आपने इसको भी एलिमिनेट कर सकते हो। तो कॉमन सेंस तो ये हो गया ना, फिर इसको थोड़ा बहुत आपने पढ़ा याद आ रहा तो भी कर सकते हो, बाकी कॉमन सेंस टेक्निक से भी इसका आंसर आप निकाल सकते हो कि ये भी मतलब एक तरह से कर का ये प्रकार था कि उनको वो मजदूरी देनी पड़ती थी या अपने परिवार के किसी सदस्य को वहाँ पे भेजना पड़ता था, ठीक है। आंसर एक बार चेक कर लेते हैं। टेंथ में, टेंथ में ए आंसर है, ठीक है, ए आंसर है, ओके। आ, कुछ लोगों का एक और कमेंट है कि सर आप कुछ क्वेश्चन क्यों करा रहे हो, पूरे क्वेश्चन कराओ ना पूरे पेपर के। तो आप यदि प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो मैंने ऑलरेडी करवा रखे हैं, आप वहाँ पे देखना दो हज़ार उन्नीस अठारह ऑलरेडी करवा रखे हैं। लेकिन ये तरीका ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है कि इसमें आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि दस दस क्वेश्चन से जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो चीज़ें यहाँ से सिखा सिखा सकता हूँ, वो पूरे पेपर पे लागू नहीं होता है, ठीक है। इसलिए मैं ये सिलेक्टिव बता रहा हूँ, बाकी पूरे देखने तो जाके देखना वहाँ पे, लास्ट ईयर मैंने पढ़ा दी थी वो, तो उनको जाके देख लेना एक बार आंसर, ठीक है। टेंथ में ए है, चेक कर लेते हैं दोबारा से, आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन यहाँ पे लेते हैं, ये आराम से पढ़ो इसको कि भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है। British colonial rule in India, इसके बारे में आपको बात करना है। तो पहला ये बात करा कि महात्मा गांधी के द्वारा जो गिरमिटिया है प्रणाली के उन्मूलन में सहायक थे। तो यदि गांधी जी के बारे में आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा है कि अफ्रीका में उन्होंने ऐसा किया था कि जो भी गिरमिटिया है प्रणाली के उन्मूलन में उन्होंने कई प्रयास किए हैं, थोड़ा बहुत भी कॉमन सेंस रखते हो तो ये कर लोगे आप, आराम से कर लोगे, ऐसा कुछ नहीं है कि जिसने गांधी जी के बारे में ये नहीं पढ़ा हो, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट हम सही मान लेते हैं। आगे लॉर्ड चेम्सफोर्ड की वार कॉन्फ्रेंस में महात्मा गांधी ने विश्व युद्ध के लिए भारतीयों की भर्ती से संबंधित प्रस्ताव का समर्थन नहीं किया। तो आपको ये पता है कि यार लॉर्ड चेम्सफोर्ड कब है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड उन्नीस सौ सत्रह के आसपास। तो ये जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ उस समय आपको ये पता है जब तक फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था उस समय गांधी जी, आपको पता है गांधी जी सहयोगी थे, किसके, अंग्रेजों के सहयोगी थे, असहयोगी नहीं थे। वो चाह रहे थे कि मतलब हम भारतीय सैनिक या भारतीय जो है अंग्रेजों का समर्थन करें ताकि अंग्रेजी इस युद्ध में जीते फिर बाद में हमारा क्या हो, स्वशासन की ओर आगे बढ़े। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत होगा। ऐसे आपको तरीका अपनाना है कि शुरू में गांधी जी क्या थे, सहयोगी थे, सहयोगी से बाद में असहयोगी बने रोलेट एक्ट के बाद में। तो ये कॉमन सेंस ही काम करे कि आपने पढ़ाई की, कैसे इसको एलिमिनेट करके क्वेश्चन को आगे बढ़ना है। जब आप दो निकाल रहे हो, ठीक है, आंसर अपना निकल के आ सकता है, दो हमने काटा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपने दो काटा है तो ईजिली आपका आंसर निकल के आ गया बी। बाकी इसको भी सी को एक बार चेक कर लो कि भारत के लोगों द्वारा नमक कानून तोड़े जाने के परिणाम स्वरूप औपनिवेशिक शासकों द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अवैध घोषित कर दिया। यह फैक्ट कभी पता होता है या नहीं होता है, लेकिन हमारा आंसर क्या निकल के आ गया उस एक स्टेटमेंट से आराम से निकल के आ गया। तो एक बार चेक कर लेते हैं आंसर फोर्टीन में। ठीक है, फोर्टीन में यहाँ पे आप देखो बी आंसर है। तो ये तरीका बहुत ही ऑथेंटिक तरीका है और एक पेपर के अंदर आप इतने सीरियस तरीके से या मतलब आप ऐसे कह सकते हो एकदम सटीक तरीके से इनको आप कर सकते हो, तो कितना फ़ायदेमंद है ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देखना सिक्सटीन क्वेश्चन देखना कि मियाँ तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है। ये ध्यान रखना, इसको गोला कर लेना कि इसमें क्या पूछा गया है, जो स्टेटमेंट पूछा गया जो सही स्टेटमेंट नहीं है वो पूछा गया है। ठीक है, उसके बारे में आपको बात करनी है। ठीक है, इसको आप आराम से अटेम्प्ट लो और इसमें भी लॉजिक लगाते हैं पहले, उस हिसाब से आगे बढ़ते हैं कि पहले सबसे एक बार चारों स्टेटमेंट देख लो और इनमें से कौन सा गलत वाला स्टेटमेंट हमें सही करना है। ठीक है, गलत वाला स्टेटमेंट निकाल के लाना है। तो पहला कह रहा है सम्राट अकबर के द्वारा इन्हें तानसेन की उपाधि दी गई थी। देखो आप में से लगभग नहीं ये सुना होगा कि तानसेन कहाँ पे थे, अकबर के दरबार में थे। तो आप बिना सोचे समझे इसको आंसर को ये टिक लगा दो कि यार आ, मतलब इसको सही मान लोगे आप कि ये तो सही है, है ना, इसको सही लगा दोगे, बाकी आंसर दूसरा देखोगे तो इसको ऐसा नहीं करना, अभी छोड़ देते हैं। तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपदों की रचना की। तो एक तो ये है कि यार हम कोई भी संगीत के बारे में ये पढ़ते हैं जो शास्त्रीय संगीत है, ठीक है, या शास्त्रीय जो भी चीज़ें आप पढ़ते हो तो उसमें ये बात है कि देवी देवताओं का स्थान होता है। ठीक है, तो इसको तो आप मान सकते हो कि यार ये तो सही स्टेटमेंट है, हमारा आंसर ये सही नहीं हो सकता। ठीक है, तानसेन ने अपने संरक्षकों के संबंधित गानों की रचना की होगी, ये स्वाभाविक बात है, कोई भी संरक्षक होगा तो स्वाभाविक बात है कोई राइटर होगा या पोइट होगा या संगीतकार होगा, उनसे संबंधित क्या करेगा, रचना बनाएगा। तानसेन ने रागों की रचना की, तो ये भी कॉमन सेंस वाला है कि रागों की रचना तो की है। ठीक है, तो कौन सा सही नहीं है, ये ये आंसर अपने आप निकल के आ गया। ये कैसे निकल गया, एलिमिनेशन टेक्निक से और थोड़ा सा कॉमन सेंस है, ऐसे ऐसे नहीं है, तुक्केबाजी में नहीं है, ये कॉमन सेंस का मामला है। अब आपको, अब जैसे मैं क्या करता हूँ, फिर मैं ये निकालता हूँ कि यार ये बात तो सही है कि यूपीएससी कभी भी ये आपसे चेक नहीं करना चाह रहा होगा कि को हिस्ट्री के अंदर कौन सी सन है, को किस फलाने में क्या हुआ था। तो एक बात है, यूपीएससी आपका कॉमन सेंस ही चेक कर रहा है, ये ऐसे क्वेश्चन से पता चलता है। और यहाँ से यदि आप इस चीज़ पर विश्वास करते हो कि वाकई हम क्वेश्चनों का बार बार रिसर्च करते हैं, इतने क्वेश्चन निकालते हैं कि एक समय ये आता है कि क्वेश्चन खुद बोलता है भाई इसका आंसर ये है। ये इतनी जिद आप में होनी चाहिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की, या यहाँ पे जो आंसर जो हम प्री के निकल निकाल रहे हैं उसमें, ये सच्चाई वाली बात है कि आप मेहनत इतनी ज़्यादा करोगे ना तो नींद में उठा के कोई पूछेगा ना आपको तो आप उसका आंसर सही बताओगे। ये मेरा अनुभव है, मैं महसूस करता हूँ, ये भावना है मेरी, है ना, जो आपको अभी व्यक्त कर रहा हूँ। मेरे साथ ऐसा ही होता है। तभी शायद ये होता है कि एक समय के बाद में प्री नहीं रुकता है। प्री एग्जाम में आपका एक कॉन्फिडेंस रहता है। आपने देखा होगा कि जैसे बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट हिंदी माध्यम में जिनका बार बार प्री होता रहता है, होता रहता है, क्योंकि उनके साथ ये होता है कि वो एक समय इतनी ज़्यादा मेहनत कर लेते हैं, इतना ज़्यादा हार्ड वर्क कर लेते हैं कि खुद उसका क्वेश्चन बोलता है कि ये आपका आंसर है। तो ये मैं अपनी भावना बताना चाह रहा था कि यहाँ पे शायद UPSC की यही डिमांड होती है कि आपसे वो ज़्यादा फैक्ट चीज़ें नहीं पूछे। UPSC खुद चाहता है कि ऐसे लोग आएँ जो सोचने, समझने, विचारने की क्षमता रखते हैं, वो लोग आगे आएँ, रटने वाले पीछे हो जाएँ, मतलब सीधा सा मतलब ये। तो इसका बाद में जब आंसर देखा तो ये सही बात थी कि तानसेन की उपाधि तो उन, उनको ग्वालियर के राजा ने दी थी, अकबर ने नहीं दी थी। अकबर ने तो कोई और उपाधि दी थी उनको, ठीक है। तो ऐसे ही आंसर इसका कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ए आंसर इसका निकल के आया है। तो आप में से जो ये मेरी चीज़ समझ गए हो तो उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है, निश्चित रूप से फ़ायदा होने वाला है, इतना तो मैं कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ। ठीक है, आंसर एक बार चेक कर लेते हैं सोलह में, सोलह में ए, ठीक है। आगे जैसे 2019 का ये पेपर मैं भी दे रहा था कि उस साल मेरा प्री हुआ था, ठीक है, 2019 की पेपर की बात कर रहे थे, ये पेपर वही है, ठीक है। और उस साल मेरा स्कोर शायद एक सौ दो तीन रहा होगा, कट ऑफ से, मतलब जो ओबीसी की कट ऑफ गई थी उससे पाँच छः नंबर ऊपर ही था। तो उस समय ये पेपर टफ था, नो डाउट यार। ये पेपर मतलब एग्जाम से निकल के जब बाहर आए तो मुझे भी ऐसा फील हो रहा था कि फेल नहीं कर जाए कहीं, है ना, लेकिन चलो कट ऑफ पास कर ली। तो ये क्वेश्चन जब जैसे किया, ये क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट लिया था, तो इसको कैसे किया था मैंने कि इसमें मुगल सम्राट में सचित्र पांडुलिपि ध्यान उठाकर चित्राधार एल्बम या व्यक्ति के रूप चित्र उन्होंने बनाए, ठीक है। यहाँ पे आप देखना कि मुगल राज्य से संबंधित है और manuscript to album and individual portrait की किसने बनाए। तो मुझे तो पूरे सही बताऊँ तो मुगल काल के बारे में एक ही चीज़ पता थी कि जहांगीर जो है ना वो चित्रकार चित्रकार भी था और उनका अच्छा नॉलेज था। तो मैंने बिना सोचे समझे कॉमन सेंस से ये लगा दिया जहांगीर। इसमें मुझे कोई नॉलेज नहीं था, नहीं कुछ पढ़ा हुआ था, लेकिन क्वेश्चन मुझे अटैम्प्ट लेना था क्योंकि थोड़ा बहुत आइडिया था कि यार जहांगीर बहुत अच्छा चित्रकार और इसके बारे में नॉलेज रखता था। फिर आंसर जब चेक किया वास्तव में सही हुआ। तो ऐसे क्वेश्चन से प्री निकलता है यार, क्यों नहीं निकलता? आप ये सोचोगे कि आपको केवल साठ क्वेश्चन अटैम्प्ट लेने हैं उनसे आपका प्री निकल जाएगा, ये आपकी गलत फहमी हो जाएगी। क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन भी अटैम्प्ट लेने पड़ेंगे जिसमें रिस्क रहेगा, टेंशन थोड़ी सी रहेगी, फिफ्टी फिफ्टी रहेगा मामला, तो क्वेश्चन अटैम्प्ट लेना ये मैं सिखाना चाह रहा हूँ। डरो मत यार, डरोगे तो फिर वो बार बार आप जानते हो, जिन आप में से दो तीन बार जो प्री फेल हो उसको पता है कि वो कभी एक क्वेश्चन से फेल हो गया, कभी आधे नंबर से फेल हो गया, वो इन क्वेश्चनों की वजह से फेल होते हैं कि आपको अटैम्प्ट लेना है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ सत्रह में, ठीक है, सत्रह में ये देखो सी आंसर है। आगे ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट लो, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये बिल्कुल कॉमन सेंस और साधारण क्वेश्चन है, यदि आपने नहीं भी पढ़ा हो कहीं तो भी आप कर सकते हो। वो लेकिन बहुत सारे एस्पिरेंट इसको भी गलत करते हैं। कैसे? ये कह रहा है कि जून इक्कीस तारीख को सूर्य, अब जून इक्कीस तारीख को सूर्य कहाँ पर है ये पूछ रहा है। तो ये पूछ रहा है कि उत्तरी ध्रुवीय वर्त पर क्षितिज से नीचे नहीं डूबता, दक्षिण ध्रुवीय वर्त पर क्षितिज से नीचे नहीं डूबता, मध्यान्ह में भूमध्य रेखा पर ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर रूप से ये चमकता है, मतलब ऐसे आप उस समय ये होता है। इसके अलावा मकर रेखा पर ये ऊर्ध्वाधर रूप से व्योम में चमकता है। तो एक चीज़ देखो यार, बहुत ही साधारण क्वेश्चन है, इससे अच्छा कोई एक क्वेश्चन तो मुझे लगता हो ही नहीं सकता। सिंपल सी बात है, जून महीना है, जून महीने में सूर्य कहाँ होगा? जैसे ये पृथ्वी है, इक्वेटर है, जून महीने में सूर्य कहाँ पे होगा? उत्तरी गोलार्ध में होगा ना। तो उत्तरी गोलार्ध में सीधा कर्क रेखा पर 21 जून को सीधा सब पड़ता है, यहाँ पे इसकी रोशनी सीधी 21 जून को कहाँ पे कर्क रेखा पे सीधी पड़ती है। तो इसका मतलब उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा? जैसे ये वो कह रहे हैं ना उत्तरी ध्रुवीय वृत्त पर स्थिति से नहीं डूबता, इसका मतलब इस ध्रुवीय प्रदेश में चौबीस घंटे क्या होता है, दिन होगा। ऊपर वाले प्रदेश में हमेशा मतलब सूर्य दिखाई देगा दिन में रात में सब समय, ठीक है। तो ये पूछ रहा है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई इसमें ये नहीं, ये आपका नजरिया है, आप आसपास में इतनी चीज़ें समझते हो ना तो ये आंसर आराम से कर सकते हो कि केवल उत्तरी ध्रुव, उत्तर का आंसर एक ही है। इसको ऐसे भी कर सकते हो, उत्तरी ध्रुव की बात कर रहा है या उत्तर की बात कर रहा है, नॉर्थ गोलार्ध की बात कर रहा है, इसमें एक ही ऑप्शन, बाकी तीनों ऑप्शन कर जाएंगे, सीधा सा ये तो। <clears throat> एक बार चेक कर लेते हैं आंसर ट्वेंटी में, ट्वेंटी में ये आंसर है, देख लो आराम से, ये सीधा हो, ऐसे कोई सवाल तो बिल्कुल मत छोड़ना, आपने कभी पढ़ा नहीं पढ़ा, ये सबसे लॉलीपॉप वाले क्वेश्चन होते हैं। चलते हैं आगे, ये क्वेश्चन भी लॉजिक वाला है, बहुत आसान है। क्वेश्चन क्या है, आप आराम से अटेम्प्ट लो इसको। निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप समूह नवीन विश्व न्यू वर्ल्ड में कृषि योग्य बनाया गया तथा इसका प्राचीन वर्ल्ड ओल्ड वर्ल्ड में प्रचलन शुरू हुआ। देखो ये कह रहा है कि नई कृषि है और उसको लाया गया कहाँ पे, जो प्राचीन सभ्यता है, इसको ऐसे समझ सकते हो आप। तो इसको देखो कैसे करते हैं, मैंने इसको किया कि यार इतना तो हमें नॉलेज है कि हम हड़प्पा सिंधु सभ्यता पढ़ के आए हैं, वहाँ पे गेहूँ की खेती भी होती थी, वहाँ पे क्या होता था, कपास की खेती भी होती थी। तो ये न्यू वर्ल्ड की तो कोई बात ही नहीं है, तो ये निकाल दिया, कपास निकाल दिया और गेहूँ निकाल दिया, तो कौन सा ऑप्शन बचा? देखो अपने आप निकल के आया कि ये तंबाकू कोको आप जानते हो, ये उपनिवेशी ताकतों ने यहाँ पे जैसे इंडिया में या दक्षिण पूर्वी एशिया में यहाँ पे इनकी रोपण कृषि शुरू की थी। तो ये बात सही है कि आंसर इसका निकल के आ गया। इस क्वेश्चन को तो आप समझ गए ना, बहुत आसान है कि ये न्यू वर्ल्ड की बात करा, जैसे ये तंबाकू कोको रबड़ कहाँ पे होते हैं, लगभग आप ये मान सकते हो कि जैसे दक्षिणी अमेरिका है तो दक्षिणी दक्षिणी अमेरिका की खोज नहीं हुई है तो वहाँ पर ऐसे पादप रबड़ पादप जो है वहाँ पे मूल रूप से होते हैं, मेरा ऐसा नॉलेज है, ऐसा होता है, ठीक है। बाकी आपके पास कोई और तर्क हो तो आप कमेंट करके बताना, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को ऐसे समझ रहा था कि जैसे जो न्यू महाद्वीप है, आप ये सोच सोच सकते हो कि जैसे उपनिवेशी ताकतें वहाँ जाकर फिर इन पादपों की खोज करती है और ऐसे पादप फिर जहाँ जहाँ उपनिवेश ताकतें गई वहाँ पे जिनको मानव श्रम उनको सस्ता मिला वहाँ पे उन, उन्होंने लगाया, जैसे इंडिया में लगाया, श्रीलंका में, दक्षिण पूर्वी एशिया में, तो ऐसे करके मतलब इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो इसका मतलब कपास और गेहूं तो पहले ओल्ड वर्ल्ड में ऑलरेडी हो रहा था, तो ये क्या शुरू करेंगे, ऐसा इसकी क्वेश्चन की भावना थी करने की। तो ये कितना देखो कितना आसान हो गया इसको करना। फिर एक बार चेक कर लेते हैं आंसर इक्कीस में, इक्कीस में आंसर में यही सही है, ठीक है। आप देखो आराम से, ये आंसर ही सही है।
आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आसान है, लेकिन इसमें आप एक गलती कर जाओगे, क्योंकि आपने बहुत जगह ये देखा है कि आपको ना एक्सट्रीम सिचुएशन वाला निकाल देना है, जहाँ पे ओनली ऑल की बात करता है, तो ऐसा मत करना, ये ट्रिक्स काम नहीं करती हर जगह। हमें थोड़ा सा वो देखना है, उस क्वेश्चन की लॉजिक भावना के पीछे जाना है, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं, एक बार अटेम्प्ट लेते हैं कि निम्नलिखित खतरों पर विचार करना है, इसमें से कौन सा सही क्वेश्चन पूछ रहा है, स्टेटमेंट कौन सा राइट है, करेक्ट है, उसकी बात कर रहा है। तो आप आराम से इसको करो अटेम्प्ट। क्वेश्चन पढ़ते हैं। एशिया शेर प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है, ठीक है, सिर्फ भारत में पाया जाता है। तो एक बार जैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट ले रहा था, मैं भी सोच रहा था कि यार एशिया शेर है, इस नाम इसका एशिया शेर है तो मतलब भारत में क्यों पाया जाता है, एशिया में पाया जाता होगा, तो मैं इसको गलत कर लेता, लेकिन फिर आगे बढ़ा। ऐसे इस स्टेटमेंट को लेके मैं करता केवल कि यार ये एशियाई शेर की बात कर रहा है तो प्राकृतिक रूप से केवल भारत में कैसे पाया जाएगा, एशिया शेर कहीं एशिया में और भी तो पाया जाएगा। तो ऐसे करता मैं, तो इसको क्या करता मैं एक एक निकालता मैं आंसर बी कर लेता, लेकिन ये गलती आपको नहीं करनी है, पहले एक बार पूरे स्टेटमेंट पढ़ लेना है। ये गलती की ना तो बहुत सारे क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, ठीक है। एक बार मुझे आईडिया नहीं, इसको छोड़ देता हूँ मैं, ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। दो कुबड़ वाला ऊँट प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। देखो इसमें अच्छी भावना है, आपने थोड़ा बहुत भी कहीं देखा हो कुछ है ना, तो मैंने एक बार ये बीबीसी की डॉक्यूमेंट में देखा था कि दो कुबड़ वाला ऊँट मंगोलिया और गोबी मरुस्थल में देखा था। तो ये मेरे पास थोड़ा सा अनुभव था कि शीत प्रदेश में ये ऊँट दो कुबड़ वाला पाया जाता है। जैसे मैं राजस्थान से हूँ तो हमारे यहाँ जो ऊँट होता है वो एक कुबड़ वाला होता है, क्योंकि पानी की मतलब थोड़ी बहुत उनको सप्लाई हो जाती है, लेकिन शीत प्रदेश में उनको पानी की शायद ज़्यादा संकट होता होगा, इसलिए दो कुबड़ है उनके, क्योंकि कुबड़ पानी को संरक्षण करके वसा को पानी में बदल के काम आता है, कुछ ऐसा, ठीक है। तो लद्दाख में तो पाया जाता ही जाता है, तो इसका मतलब कहाँ पे पाया जाता है, और जगह भी पाया जाता है। तो ये स्टेटमेंट आप पक्का गलत हो जाएगा कि ये हमारा थोड़ा बहुत नॉलेज था, व्यवहारिक नॉलेज था कि यूट्यूब पे या कहीं आप देखते रहते हो बीबीसी वाला डॉक्यूमेंट्री इन्वायरमेंट की ऐसा कहीं देखी हो आपने, तो दो गलत हो गया, तो इसका मतलब एक तो श्योर सही हो गया, एक तो पक्का श्योर सही हो गया। पहले हमें डाउट था इस पर, लेकिन अब सही है। आगे कह रहा है कि एक सींग वाला गेंडा प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। तो जैसे भारत में कहाँ पाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट में काजीरंगा, असम में आपने सुना होगा ना, तो भारत, इसका मतलब ये तो है कि यार इस पर कई बार ये भी होता है कि नेपाल और भूटान के में भी आपने सुना होगा, क्योंकि कुछ ऐसे पाए जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी क्या गलत हो जाएगा। एक्चुअली मैंने इसको सही कैसे किया था, इस स्टेटमेंट को निकाला था कि सूडान के अंदर उस समय चर्चा में रहता एक सिंह गेंडा वाला, शायद वहाँ पे एक ही मेल गेंडा था लास्ट जो उस समय खत्म हुआ था, तो मुझे पता था कि वहाँ पे भी ऐसे गेंडे पाए जाते हैं। उसकी उसकी भावना से मैंने इसको गलत निकाला था। मुझे उस समय ज़्यादा इस नॉलेज नहीं था कि ये भारत नेपाल में भी पाया जाता है, नेपाल और भूटान में भी पाया जाता होगा, लेकिन वो सही हो गया कैसे जैसे। फिर आंसर क्या निकल के आ गया, आंसर तीन भी कट गया फिर, तो ये आंसर आपका ऑब्जर्वेशन से आपका सही हो गया, ठीक है। ऐसी गलती मत करना कि आप पहले देखोगे इसमें सिर्फ लिखा हुआ है तो आप काट दोगे, ऐसा नहीं करना। आंसर इसका वही सही हुआ फिर, तो ट्वेंटी टू के अंदर ये आंसर बिल्कुल सही है।
आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आसान है, इसमें कई बार हम गलती करते हैं कि हमें लग रहा है यार ये तो हमें नदियाँ वगैरह कुछ नहीं पड़ रही है तो मेरा गलत होने वाला, मैं अटैम्प्ट नहीं लेता हूँ। मैं भी ऐसा पहले सोचता था, लेकिन आजकल अटैम्प्ट लेने जब सीख गए ना तो अब अटैम्प्ट लेता हूँ। कैसे कि ये पता है कि यार पंढरपुर इनसे मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे एक चीज़ पता है कन्फर्म कि जब हम बार बार एन सी पढ़ के आए, मैंने आपको कितने नोट्स दिए कि हम्पी और विजयनगर साम्राज्य पढ़ा, तो विजयनगर साम्राज्य में तो कृष्णा और तुंगभद्रा का नाम आया था, कृष्णा और तुंगभद्रा नदी का नाम आया था, ठीक है। तो ये तो पता है कि मलप्रभा तो नहीं होगी, हंड्रेड परसेंट पता है कि मलप्रभा नहीं होगी, मुझे बस इतना ही पता है। तो ये पता है तो मैं तीन निकाल दूंगा, जहाँ जहाँ तीन है तो आंसर अपने आप बोल रहा है, कॉन्फिडेंस से बोल रहा है कि हाँ यही होगा। ये तो मुझे कन्फर्म पता है कि तुंगभद्रा हम्पी वहाँ पे, ठीक है। अब तेईस में ये आंसर एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। तेईस में ये देखो आप, तो ये मैं छोड़ देता, इससे अच्छा है मैं रिस्क लूँ, रिस्क रिस्क लेना पड़ेगा, प्री निकालना तो रिस्क तो ज़रूरी है। तेईस में ए, ठीक है, क्योंकि यार ये पेपर क्या है, कट ऑफ डिसाइड यही कर रहा है। पहले तो क्या होता था, जैसे सी सेट के मार्क्स भी जुड़ते थे तो रिस्क यहाँ कम लेते तो भी काम चल जाता था, या पहले ऑप्शनल सब्जेक्ट हुआ करते थे प्री में। लेकिन जब से ये पेपर केवल कट ऑफ ये डिसाइड कर रहा है तो यहाँ पे रिस्क आपको लेना पड़ेगा, आप किसी से भी पूछ लेना, रिस्क बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन लेते हैं। ये देखना, ये आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन भी आपको अटेम्प्ट लेने हैं। जैसे इसमें कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार करना कौन सा कथन सही है। तो समुद्री कछुओं की कुछ जातियां शाक भक्षी है, जैसे some species of turtle are herbivorous, ठीक है, कुछ शाकाहारी है, ठीक है, शाक भक्षी है। तो ये बोला ना सम है, तो आप भी आइडिया लगाओ ना कि ऐसा तो हो सकता है ना, कुछ ऐसे जीव हैं कछुओं में जो मतलब शाकाहारी भी हैं और मांसाहारी भी हो सकते हैं। थोड़ा बहुत आपने पढ़ा होगा या थोड़ा कॉमन सेंस भी कहता है हो सकते हैं। और ये भी वैसे भी ये सामान्य स्टेटमेंट है कि हाँ कुछ होते होंगे, तो इसको क्यों निकालें, इसको मान लेते हैं, ठीक है। मछली की कुछ जातियाँ शाक भक्षी होती है, तो ये भी तो सत्य है। कुछ मछलियाँ आप जानते हो पौधों पर डिपेंड रहती है और दूसरी मछलियों को कुछ दूसरी मछलियाँ खाती है, तो दो तो स्टेटमेंट वैसे भी श्योर सही है एकदम। तो दो जहाँ पे सही है, एक बार देखो दो तीन स्टेटमेंट में सही हो गया, एक हमने काट दिया अभी, है ना। तो वैसे एक हमने माना था अभी, तो एक के हिसाब से तो ये स्टेटमेंट अभी लग रहा है कि हो सकता है। आगे एक और पढ़ लें कि समुद्र स्थिपाई कुछ जातियाँ शाक, ये तो सत्य है यार, सीधी सी बात है ना, कुछ कुछ ऐसी प्रजातियाँ हैं जो शाक भक्षी और कुछ मांसाहारी है, तो ये तो श्योर है एकदम। तो इसमें भी तीन यहाँ पे, तो ये भी कट गया, अब दो बचे हमारे पास ऑप्शन, ठीक है। और ये अपने आप सही हो गया, चार दोनों में, तो चार हमें पता नहीं था लेकिन अब तो टिक लग गए अपने आप ही। अब बात करते हैं कि बी सही हो गया डी सही होगा, तो इसको हम काटे कैसे, काटने का लॉजिक आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग तर्क होना चाहिए कि इसको मैं काटूं, कि जैसे समुद्री कछुओं की कुछ जातियाँ शाक भक्षी है, तो ये आप अपने ये पढ़ा ना ओलिव रिडले कछुए खूब पढ़ा होगा, उसमें कहीं ना कहीं आता है कि कुछ इनमें से क्या है घास वाले भी हैं, ये बात सही है, कुछ ये क्या करते हैं घास, समुद्री घास खाते हैं, तो इस हिसाब से अपना आंसर क्या हो गया, डी आंसर हो गया। तो ये लॉजिक आपके पास होना चाहिए, कॉमन सेंस होना चाहिए कि इसको मैं काटूँ तो क्यों काटूँ और अटेम्प्ट लूँ तो क्यों अटेम्प्ट लूँ, ये तरीका होता है। तो दस क्वेश्चन हो गए मेरे हिसाब से, ठीक है। आशा करता हूँ आज भी आपका अच्छे क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट लेने की कोशिश की और सही भी होंगे। यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता आपने कितने सही किए गलत किए, उसका फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है कि आपने कम से कम कोशिश तो की, और कोशिश करोगे तो इस बार प्री निकालोगे। मिलते हैं एक और वीडियो में, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। Thank you.